उत्रप्रदेश दिवस्ट के मौके पर बागपत लोक मंच पर सांस्कृतिक कारिग्रम का भव्य आयोजन हुआ जिसमें बागपत सांसा सत्यपाल सिंग और सभी विवागू के अधिकारी मौजूद रहे। बागपत सांसा सत्यपाल सिंग ने मंच से बोलते हुए कहा कि उत्रप्रदेश उत्तम प्रदेश अब बन गया है और उत्रप्रदेश के विकास मौडल को प्रतेकराज अपनाना चाहती है। पर बीजेपी चुनाव जीतेगी। राम अंदिर को लेकर उनने क्या कुछ कहा आए देखते हैं। बगवान राम के मंदिर का वहाँ पर उनकी राम लाना मूर्ती का प्रान प्रतिश्टा हुई। इस परकार से सारा उत्तरप्रदेश, सारा देश जिस परकार से राम में हो गया। यह एक संदेश है सारे भारत के लिए, सारे दुनिया के लिए, कि उत्तरप्रदेश जिसके नाम में उत्तर है, जैसे उत्तर में धुरूतारा रहता है। दुरू तारा को देखकर के लोग अपनी दिशा का ज्यान प्रात करते हैं कि कौन सी दिशा में हैं, हमारे उत्तर प्रदेश, हमारे इस देश के बहुत इसस्वी प्रदान मंत्री आदियर नरेंदर मोदी जी के मार्ग दर्सन में और उत्तर प्रदेश के बहुत इत्वस्वी मंत्री जी का जो संकल्प है इस देश को आत्म दिर्वर्ग और पूर्ण रुप से विक्षित बनाना है दास्ता के सारे चिन्न खतम करने हैं और राम का मंद्र भी उसी उसी दिशा के अंदर एक बहुत बड़ा हमारा माईल इस्ट्रों बहुत बड़ा हमारा एक कदम है मेरा विश्वास है कि बागपत इस प्रकार से प्रगति कर रहा है आज बागपत उत्तर परदेश के 75 जलों में जिस प्रकार से बगपत ने तरकी किये हैं और प्रदेश का सबसे अच्छा जला बनता जा रहा है मैं आप लोगों के माध्यम से सबीशे अपील करूँगा सबीशे प्रात्रा करूंगा कि जिस प्रकार से मोदी की गारंटी पूरे देश के लिए है योगीजी की गारंटी उत्तर प्रदेश के लिए है हम सब मिलकर के इस बागपत को एक गारंटी दे कि बागपत को हम सबसे अच्छा जो है जिना बना करके रहेंगे मैं इस उत्तर प्रदेश दिवस पर बागपत के सभी निवाशों को सभी अधिकारियों को सभी सरकारी करंचौरियों को उनको मैं बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ और बहुत-बहुत सुबकामनाई भी देता हूं जहान समस्ची राम केwieं कि फीर्फेरा देश राम agreement इसके इसके जहां भारते जन्ता पार्टि के जीत का प्रसंद फशार्श न में ओ तो पहले से लिखा गया दिवारों पे लिखा गयाए हुए 54 में उफार्ट ओपो पर शहने पार्टि के लिखे अरधार पार्टी आध्ये मोधी जींग नेत्रों तोमें तो कोई टिपनी नहीं कर सकता हूं लेकि मुझे लगता है कि जो उनका निरना है वो उनको मुबारक हो